omshanti. तेईस मार्च के श्रोता आपका स्वागत है। हम हर कोई हर किसी के साथ में कुछ ना कुछ अटैचमेंट की प्रॉब्लम है। हम किसी न किसी चीज़, वस्तु, पदार्थ, व्यक्ति के साथ में अटैच्ड हैं और जिस कारण से हमें दुख बहुत मिलता है। और वो चीज़ अगर नहीं मिले या वो वस्तु ना मिले, वो व्यक्ति ना मिले, वो पदार्थ ना मिले तो कहीं ना कहीं चिड़चिड़ापन और गुस्सा आ जाता है। इसका एक ही साइन है कि प्रॉब्लम हमारे अंदर है कि हम किसी न किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा अटैच हो चुके हैं और वो चीज़ ना मिलने पे हम आपा खो देते हैं, मतलब कि हम अपने मन की शांति को खो देते हैं। परमात्मा कहते हैं that is not detachment, कि आप अभी भी आसक्ति में हैं। तो सर्व पदार्थों की आसक्तियों से न्यारे अनासक्त प्रकृतिजीत भव। क्या कहेंगे अगर हम उनसे डिटैच हो जाएंगे तो प्रकृतिजीत भव, ये वरदान है। अगर कोई भी पदार्थ कर्मेंद्रियों को विचलित करता है नहीं मिलने पर, या उसको देखने पर आपको विचलित होता है, आपके जैसे नींबू को देखते हैं आपको खट्टापन आ जाता है, या कोई चीज़ देखते हुए आपके अंदर आपके सलाइवा आ जाता है, थूका जाता है आपको, खान पान की चीज़ देख करके आपको बस हाँ खाऊं खाऊं होता है। मतलब ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स है। कोई चीज़ पहनने के लिए आपको दिख गई वो पहनूं, या कोई चीज़ लगाऊं, या कोई चीज़ घूमूं, कहीं जाऊं, कुछ भी चीज़ हो, पदार्थ, वस्तु, व्यक्ति, बहुत सारी चीज़ें आती हैं। लेकिन परमात्मा आज ज़्यादातर प्रकृति की बात करें तो पदार्थों की बात कर रहे हैं, वस्तुओं की बात कर रहे हैं। अर्थात आसक्ति का भाव उत्पन्न होता है तो भी न्यारे नहीं बन सकेंगे। तो न्यारे नहीं बन सकेंगे तो परमात्मा के प्यारे कैसे बनेंगे? क्योंकि अगर वो चीज़ें वस्तुएं याद आएंगी तो परमात्मा नहीं याद आ रहा, मतलब meditation नहीं हो रही आपकी। और meditation सिर्फ ऐसे बैठ करके नहीं है। परमात्मा कहते हैं चलते फिरते उठते बैठते डिटैच होकर के चलो और मुझे याद करो। क्योंकि लास्ट के समय जब शरीर छोड़ने का समय आएगा या महाकाल का जब समय आएगा तो उस समय चीज़ें वस्तुएं अगर हम उनसे डिटैच नहीं होंगे तो वो चीज़ें वस्तुएं बुद्धि में घूम रही होंगी, परमात्मा याद नहीं आ पाएगा और आत्मा शक्तिशाली होकर के शरीर से छोड़ने में उसको मुसीबत होगी। क्योंकि आत्मा को या तो परमधाम याद आएगा, परमात्मा याद आएगा, या चीज़ें वस्तुएं याद आएंगी। तो जहां आत्मा के तीसरे नेत्र में जो दिखता है वहीं आत्मा पहुंच जाती है। तो अगर दुनिया की चीज़ें याद आएंगी, है ना, अंतकाल जो सिमरे याद होगा, फिल इन the blanks बीच बीच में डालते जाइए क्या क्या याद आपको सिमर आता है, तो उस कारण से वो चीज़ें अगर याद आती हैं तो शरीर छोड़ने में मुसीबत होती है, दिक्कत होती है, दुख होता है। इच्छाएं ही आसक्तियों का रूप हैं। इच्छाएं चाहे वो अपने प्रति हो चाहे औरों के प्रति, इसका ये हो जाए, इसका वो हो जाए, मेरा ये हो जाए। कहीं कहते हैं इच्छा नहीं है लेकिन अच्छा लगता है, मेरी इच्छा तो नहीं उससे मिलने की लेकिन हाँ वो व्यक्ति अच्छा लगता है। मुझे इच्छा तो नहीं वो खाने की लेकिन अच्छा लगता है। मुझे इच्छा तो नहीं वो पहनने की लेकिन अच्छा लगता है। तो ये भी सूक्ष्म, मतलब बहुत सटल, बहुत बारीक आसक्तियाँ हैं। इसकी महीन रूप से चेकिंग करो कि यह पदार्थ अर्थात अल्पकाल सुख के साधन, जो पदार्थ हमारे आसपास हैं, जो सुख के साधन हैं, फॉर एग्जाम्पल दार्जिलिंग में गर्म पानी, वाटर बॉटल अगर नहीं मिली तो मैं सो नहीं पाऊंगा रात भर।
या मेरे वो नाइट सूट नहीं मिला, अरे वो सॉफ्ट कॉटन का नहीं मिला, या वो तकिया नहीं हुआ, अगर वो बिस्तर नहीं मिला, अगर राइट मौसम नहीं हुआ, एसी नहीं काम कर रहा है तो मैं सो नहीं पाऊँगा, सो नहीं पाऊँगी, या मेरी ही प्लेट में मुझे खाने के लिए चाहिए, वही चम्मच होना चाहिए, वही कटोरी होनी चाहिए, या वही प्लेट होनी चाहिए मेरी, उसके अलावा नहीं। अगर नमक कम हो गया, अगर तेल ज़्यादा हो गया, कुछ हो गया, तो उन चीज़ों से भी आ सकती है। अगर मुझे खाने के बाद में पान नहीं मिला, मैं जैसे एग्जांपल दे रहा हूँ, या चॉकलेट नहीं मिली, या मुझे कुछ मीठा खाने के लिए मिला, तो बस नींद नहीं आ रही है, मूड ऑफ हो गया। परमात्मा कहते हैं ये सारी चीज़ें क्या हैं, कर्मेंद्रियाँ इन चीज़ों पर निर्भर हैं। इसकी महीन रूप से चेकिंग करो कि यह पदार्थ अर्थात अल्पकाल सुख के साधन आकर्षित तो नहीं करते हैं, और आकर्षित नहीं करते हैं इसका कैसे एग्जाम्पल है, कोई चीज़ नहीं मिल रही है तब भी आप सुकून में है, कोई चीज़ मिल गई तो भी आप सुकून में है, इट डजेंट मैटर, आपको कोई असर नहीं पड़ता है। ये पदार्थ प्रकृति के साधन हैं, जब इनसे अनासक्त मतलब इनके साथ में डिटैचमेंट हो जाएगी हमारी, अर्थात न्यारे बनेंगे, तब प्रकृति जीत बनेंगे। गहराई से समझने के लिए brahmakumaris सेंटर आइए। omshanti.